Uttarakhand, जिसे देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है, अपने अनगिनत मंदिरों और प्राकृतिक सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध है। इस प्रदेश में हर 10 मीटर पर आपको एक मंदिर दिखाई देता है, जो धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहर का अद्भुत प्रतीक है। इन मंदिरों में से एक बहुत ही ज़्यादा फेमस और मान्यता वाला मंदिर है, जिसे कहते हैं dhari deviMandir, जो अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। ये मंदिर Uttarakhand के गढ़वाल क्षेत्र के कल्यासौर गांव के पास है और यहाँ के मनोरम दृश्य हिमालय और अलकनंदा नदी के अद्वितीय दृश्य प्रस्तुत करते हैं। dhari deviMandir Uttarakhand के गढ़वाल क्षेत्र में स्थित एक प्रतिष्ठित हिंदू मंदिर है। ये मंदिर माँ देवी काली के अवतार मानी जाने वाली देवी धारा को समर्पित है। यहाँ इस मंदिर की बहुत ज़्यादा पूजा की जाती है और बहुत दूर दूर से भक्त लोग माता के दर्शन करने आते हैं। dhari deviMandir Alaknanda नदी के किनारे स्थित है और ये मंदिर स्थानीय भक्तों के बीच अत्यधिक आध्यात्मिक महत्व रखता है और माना जाता है कि ये मंदिर चार धाम बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री की रक्षा करता है। कहा जाता है कि इस स्थान पर देवी की मूर्ति स्व प्रकट हुई थी और यहाँ की देवी की मूर्ति का जो ऊपरी भाग है वो यहाँ स्थापित है, जबकि निचला भाग काली मठ में स्थित है। आगे हम वीडियो में इसकी थोड़ी सी कहानी भी बताएंगे कि ये माता रानी का सर और जो निचले हिस्से की बात है वो कहाँ से आई और कैसे वो यहाँ पहुँचा था। dhari deviMandir में साल भर भक्तों का तांता लगा रहता है। विशेष करके Navratri के दौरान यहाँ विशेष पूजा अर्चना और अनुष्ठान किए जाते हैं। मंदिर के आसपास का क्षेत्र अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए भी प्रसिद्ध है, जो भक्तों को आध्यात्मिक शांति और सुकून प्रदान करता है। ये मंदिर न केवल धार्मिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि प्राकृतिक दृष्टिकोण से भी ये बहुत ज़्यादा अद्वितीय है, जो भक्तों और पर्यटकों दोनों को आकर्षित करता है। dhari deviMandir की स्थापत्य कला अत्यंत प्रभावशाली है। इस मंदिर में हिंदू वास्तुकला की प्रमुख विशेषताएं देखने को मिलती हैं, जैसे कि भव्य प्रवेश द्वार, विशाल शिखर और गर्भगृह। गर्भगृह में देवी काली की मूर्ति स्थापित है, जो कि इस मंदिर का मुख्य आकर्षण है। मंदिर के परिसर में कई छोटे-छोटे मंदिर भी हैं, जहां अन्य देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित हैं। dhari deviMandir की स्थापना द्वापर युग में हुई थी। ये मंदिर विशेष रूप से इसलिए भी प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ देवी काली का ऊपरी हिस्सा स्थापित है, जबकि निचला हिस्सा काली मठ मंदिर में है। एक पुरानी कथा के अनुसार देवी धारी का रूप दिन में 3 बार बदलता है। सुबह के समय देवी कन्या रूप में होती हैं, दोपहर में महिला के रूप में और शाम को वृद्धा के रूप में दर्शन देती हैं। ये परिवर्तन देवी के शक्तिशाली और रहस्यमयी स्वरूप को दर्शाता है। dhari deviMandir से जुड़ी कई चमत्कारी कथाएं और मान्यता भी हैं, जो इसे और भी ज़्यादा विशेष बनाती है। जैसे कि कहा जाता है कि जब जब dhari devi की मूर्ति को स्थानांतरित करने का प्रयास किया जाता है, तब तक क्षेत्र में प्राकृतिक आपदाएं आती हैं।
जैसे कि सन 2013 में जब मूर्ति को मंदिर से हटाया गया था, तभी उत्तराखंड में भयंकर बाढ़ और भूस्खलन हुआ था। इसके बाद लोग मानते हैं कि देवी की मूर्ति को छेड़ना आपदाओं को निमंत्रण देना है। कई भक्तों ने दावा किया है कि उन्हें यहाँ देवी की कृपा और आशीर्वाद के चमत्कारी अनुभव हुए हैं। उनके जीवन में समस्याओं का समाधान, बीमारियों का ठीक होना और अन्य व्यक्तिगत समस्याओं का हल देवी के दर्शन और प्रार्थना से हुआ है। यहाँ के स्थानीय लोगों का मानना है कि देवी धारी के दर्शन करने से भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इन चमत्कारों और मान्यताओं के कारण dhari deviMandir न केवल स्थानीय लोगों के लिए बल्कि दूर दूर से आने वाले श्रद्धालुओं के लिए भी विशेष आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। मंदिर की मूर्ति के बारे में कथा प्रचलित है कि dhari devi अपने सात भाइयों की अकेली बहन थी। उनके काले रंग के कारण उनके भाई उन्हें बहुत सताते थे और उनकी मृत्यु का कारण भी बने। dhari devi के पांच भाइयों की मृत्यु हो गई थी, जबकि बाकी दो बचे थे। तो उनको लगता था कि dhari devi का बैड लक है, बुरे कर्म है, अशुभ है, यही करके उनके बाकी भाइयों की मृत्यु हुई है। इसलिए उन्होंने अपने आप को बचाने के लिए dhari devi का मारने की सोची। जैसे ही dhari devi तेरह साल की हुई, दोनों भाइयों ने उसको मार दिया, उसका सिर अलग कर दिया और पानी में बहा दिया। देवी का ऊपरी हिस्सा बहकर धारी गांव में पहुंचा और वहां के लोगों ने जैसे ही इसको पाया, उन्होंने सोचा कोई चमत्कार है, भगवान का ही कोई संदेश है, तो उन्होंने उसे लेकर के उसकी पूजा शुरू कर दी। कहा जाता है कि dhari devi की मूर्ति समय समय पर बदलती रहती है और ये मंदिर किसी चमत्कार से कम नहीं माना जाता। काली मठ मंदिर, जो कि भारत के 108 शक्ति स्थलों में से एक है, उसमें देवी काली का निचला हिस्सा स्थापित है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार काली मठ वो स्थान है जहां देवी काली ने राक्षस रक्त बीज का वध किया था और फिर पृथ्वी के नीचे समा गई थी। ये मंदिर भी उत्तराखंड की धार्मिक धरोहर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। 2013 में उत्तराखंड में आई महाप्रलय का संबंध dhari devi की प्रतिमा को स्थानांतरित करने से जोड़ा जाता है। ये मान्यता है कि जब 16 जून 2013 को Srinagar hydro electric power project के लिए dhari devi की प्रतिमा को स्थान स्थानांतरित किया गया, तभी भयंकर बाढ़ और तबाही आई। इसी प्रकार अठारह सौ बयासी में भी जब एक राजा ने देवी की प्रतिमा को स्थानांतरित करने का प्रयास किया था, तब भी भूस्खलन हुआ था। dhari deviMandir की बहुत ज़्यादा मान्यता है और यहाँ के भक्त लोग इनकी बहुत ही ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं। अब अगर dhari deviMandir पूरा साल खुला रहता है, लेकिन दुर्गा पूजा नवरात्र के समय यहाँ विशेष रौनक होती है और इन त्योहारों के दौरान मंदिर को सुंदर ढंग से सजाया जाता है और अनेक सांस्कृतिक और धार्मिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। भक्तों की भारी भीड़, भव्य आरती, भजन और नृत्य इन त्योहारों को शोभा और बढ़ा देते हैं।
dhari devi मंदिर के आसपास कई अन्य दर्शनीय स्थल भी हैं जो यहाँ की यात्रा को और भी आकर्षक बनाते हैं, जैसे कि अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित रुद्रप्रयाग। ये शहर विभिन्न धार्मिक और पर्यटन स्थलों का केंद्र है। इसके बाद केदारनाथ, जो कि जो कि रुद्रप्रयाग जिले में स्थित भगवान शिव जी का प्रसिद्ध धाम है। यहाँ तक पहुँचने के लिए गौरीकुंड से 16 किलोमीटर की कठिन यात्रा करनी पड़ती है। इसके बाद चौपत। चौपत को मिनी स्विट्ज़रलैंड के नाम से भी बुलाया जाता है और ये अद्भुत दृश्य और त्रिंगनाथ मंदिर के लिए माना जाता है। फिर इसके अलावा dhari devi के मंदिर के आसपास खिर्स गांव है। खिर्स गांव के चारों ओर पहाड़ और सेब के बाग हैं जो जो इसे एक शांत और सुंदर पर्यटन स्थल बनाते हैं। फिर बद्रीनाथ मंदिर भी dhari devi मंदिर के आसपास पड़ता है। भगवान विष्णु को समर्पित ये मंदिर उत्तराखंड के चार धामों में से एक है और इसकी धार्मिक महत्ता बहुत ज़्यादा प्रचलित है। dhari devi मंदिर केवल एक स्थापत्य संरचना नहीं है, बल्कि उत्तराखंड की धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहर का प्रतीक है। यहाँ आने वाले भक्तों को माता dhari devi की उपस्थिति का अनुभव होता है और वे अपने सभी मनोकामनाएं पूर्ण करने का प्रार्थना करते हैं। ये मंदिर चार धाम यात्रा के रास्ते पर स्थित है और इसे उत्तराखंड के चारों धामों की रक्षक देवी माना जाता है। dhari devi मंदिर की यात्रा तीन मुख्य मार्गों से की जाती है। अगर आप हवाई मार्ग से आना चाहते हैं तो जॉली ग्रांट एयरपोर्ट देहरादून मंदिर से लगभग एक सौ अड़सठ किलोमीटर की दूरी पर है। वहाँ वहाँ से रुद्रप्रयाग के लिए बस या टैक्सी की सुविधा उपलब्ध है। अगर आप रेलवे मार्ग से आना चाहते हैं तो ऋषिकेश रेलवे स्टेशन, जो मंदिर से करीब 136 किलोमीटर दूर है, निकटतम रेलवे स्टेशन है, वहाँ से रुद्रप्रयाग के लिए बस या टैक्सी की सुविधा है। आप सड़क मार्ग से आना चाहते हैं तो रुद्रप्रयाग जो प्रमुख सड़कों से अच्छी तरह से जुड़ा है, वहाँ से dhari devi मंदिर की दूरी लगभग 18 किलोमीटर है। आप एक बार ज़रूर dhari devi मंदिर के दर्शन करें। हो सकता है कि आपकी जो परेशानी है जो दूर नहीं हो पा रही है, यहाँ मंदिर में आकर के माता रानी के दर्शन करके वो पूरी हो जाए। dhari devi मंदिर उत्तराखंड की धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहर का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसके अद्वितीय स्थापत्य, पौराणिक कथाओं और धार्मिक मान्यताओं के कारण ये मंदिर भक्तों और पर्यटकों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थल बन गया है। यहाँ की यात्रा न केवल धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बल्कि यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य और शक्ति का अनुभव कराता है। dhari devi मंदिर की यात्रा हर व्यक्ति के जीवन में अनोखा और समृद्ध अनुभव प्रदान करती है, जो उसे आध्यात्मिक संतुष्टि और मानसिक शांति की ओर ले जाती है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो जो हमने आप उम्मीद करते हैं जो इन्फॉर्मेशन हमने इसमें शेयर की है वो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की और वीडियोस के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम ऐसे ही वीडियोस को लेके आते रहेंगे। Thanks for watching.